हाय गाइज, तो फिर से एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हमने बात किया है Instagram का जो थ्रेड ऐप लॉन्च किया है उसके बारे में। तो गाइज इस वीडियो में सारी चीज़ें मैंने कंप्लीट की है कि कैसे उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, कैसे थ्रेड ऐप को सेटअप करना है एंड उस पर अकाउंट कैसे बनाना है, सारे प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप करके मैंने बताया इस वीडियो में, जो कि बहुत ही आसानी से आप सारी चीज़ें कंप्लीट कर सकते हैं। गाइज एक्चुअली अगर देखा जाए इंस्टाग्राम थ्रेड जो ऐप है वो ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आप Twitter यूज़ किए होंगे ना तो सेम वैसा ही है, Twitter के जैसा ही है। तो यहाँ पे हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और बाकी चीज़ें वहीं पे देखते हैं कि कैसे सारे प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो गाइज फाइनली हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ गए हैं। आपको सिंपली क्या करना है, Instagram का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है, क्योंकि ये जो ऐप है ना इंस्टाग्राम थ्रेड, वो Instagram के थ्रू ही कंप्लीट करना होगा उसका सारा प्रोसेस। Instagram अकाउंट आपके पास होना चाहिए, तब जाके इसमें login कर पाएंगे, ठीक है। सिंपली आपको क्या करना है, Instagram अकाउंट पर आ जाना और यहाँ पे प्रोफाइल जो सेटिंग होता है आपका प्रोफाइल व्यू, इस पर आ जाना है। और इस पर आने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे जो थ्री डॉट का सिम्बॉल आपको दिख रहा होगा, एक कॉर्नर पे थ्री डॉट का सिम्बॉल, इस पर सिंपली क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे थ्रेड का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे देख रहा होंगे थ्रेड ऐप और यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आ रहा है। इस तरह से बहुत सारे लोगों के फ़ोन में नहीं आ रहा है, जिनके फ़ोन में ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा है ना, सिंपली आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाके या आईओएस में आप यूज करते हैं तो वहाँ पे एप्पल स्टोर में जाके और आपका Instagram का जो एप्लीकेशन है उसको अपडेट करना है, then ये ऑप्शन मिल जाएगा। अगर उस तरह से भी नहीं आ रहा है ना तो सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जो सर्च बटन होता है Instagram में, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे सर्च करना है आपको थ्रेड। जैसे कि इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पे सर्च करना है आपको थ्रेड। Then यहाँ पे जो ऑफिशियल अकाउंट है ना थ्रेड ऐप्स करके, इस पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो वेबसाइट दिखेगा आपको, ये वाला जो वेबसाइट दिखेगा, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ थ्रेड डॉट नेट। सिंपली इस पर क्लिक करके इसके वेबसाइट पे जाना और वहाँ पे जाने के बाद आप क्या कर सकते हैं, इंस्टा, अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो एंड्रॉयड सेलेक्ट करिए, अगर आईओएस या एप्पल यूज़र है तो वाला सेलेक्ट करिए। उसके बाद डायरेक्ट टू प्ले स्टोर में लेके चला जाएगा, वहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। बट हमारे पास यहाँ ही आ गया प्रोफाइल में, तो सिंपली प्रोफाइल में क्लिक करते हैं और जो थ्री डॉट पे क्लिक करना को मैंने बताया था उस पर क्लिक किया मैंने और देखिए यहाँ पे थ्रेड का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली हमें क्या करना है, थ्रेड पे क्लिक करना है। जैसे हम थ्रेड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक आईडी जनरेट होगा, ठीक है, आईडी जनरेट हो गया, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, और ये रोटेट कर रहा है, ठीक है। अब सिंपली यहाँ पे क्या करना है, नीचे जो गेट थ्रेड का ऑप्शन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसा हम इस पर क्लिक करेंगे हमें देखिए यहाँ पे प्ले स्टोर में लेके आ गया और इसका यहाँ पे एप्लीकेशन है। सिंपली क्या करना है, हमें इंस्टॉल बटन पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। चलिए हम इंस्टॉल कर लेते हैं, then आपको बताता है कि सारा प्रोसेस को कैसे कंप्लीट करना है। तो गाइज देखिए यहाँ पे फाइनली हमारा जो थ्रेड ऐप है इंस्टॉल हो गया है। अब इस सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे हम ओपन कर लेते हैं। जैसे ओपन करेंगे ये बाय Instagram login होगा, जैसे कि Instagram को यूज़ करके login होगा। Instagram का अकाउंट आपके पास होना चाहिए, तभी जाके आप थ्रेड ऐप को यूज कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे हमारे फ़ोन में Instagram अकाउंट ऑलरेडी पहले से login है, तो सेम यूज़र आईडी यहाँ पे आ गया है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे I am Manish zero six four जो मेरा Instagram का यूज़र आईडी है वो यहाँ पे आ गया। ये वाला आइकन दिख रहा है ना Instagram का आइकन, इस आइकन पे सिंपली आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे get ready for the thread का यहाँ पे आ गया और ये प्रोसेस हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नाम का ऑप्शन आ गया, बायो का आ गया, लिंक का आ गया। जैसे कि देखिए यहाँ पे नाम जो है हमारा Instagram से ही पिक कर लिया है, नेम और यूज़र आईडी, ठीक है। बट आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे अगर आपको कस्टम बायो डालना है, जैसे कि Instagram का बायो को नहीं उठाया और लिंक जो है Instagram का नहीं उठाया, अगर आप चाहते हैं कि Instagram में और इसमें थ्रेड में दोनों में डिफरेंट बायो हो, अलग-अलग बायो हम ऐड करें और लिंक ऐड करें, तो यहाँ पे आप कस्टम जो भी डाल के और ऊपर वाला जो बटन दिख रहा है ना एरो का, यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर पे ये वाला, इस पर क्लिक करेंगे तो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि Instagram में जो मेरा बायो है और लिंक है वो सेम कॉपी हो जाए यहाँ पे, तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, इंपोर्ट फ्रॉम Instagram का जो बटन है यहाँ पे इस पर क्लिक कर दूंगा। जैसे इस पर हमने क्लिक किया, देखिए Instagram में मेरा जो भी था प्रोफाइल पिक्चर से लेके लिंक से लेके सारा चीज़ें यहाँ पे कॉपी हो गया है, ठीक है। ये यहाँ पे फाइनली कॉपी हो गया। अब नीचे आपको सिंपली क्या करना है, कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा यहाँ पे आपसे दो ऑप्शन पूछेगा, जैसे कि Instagram या Facebook को आप पेज बनाते हैं तो वहाँ पे पूछता है ना कि पेज को पब्लिक रखना चाहते हैं या प्राइवेट रखना चाहते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, पब्लिक रखना है, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं और कंटिन्यू बटन पे फिर से क्लिक कर दिया। इतना करने के बाद देखिए यहाँ पे जितने भी हमारे Instagram के फॉलोअर्स है ना, जो भी मेरा फॉलोअर्स है वो सारा यहाँ पे लिस्ट आ गया, जिसको जिसको मैंने फॉलो कर रखा है वो सब लिस्ट यहाँ पे आ गया। अगर आप चाहेंगे तो एक एक करके भी यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं और एक बार पे सबको भी कर सकते हैं। तो हम सिंपली यहाँ पे क्या करते हैं कि फॉलो ऑल पे क्लिक कर देते हैं, सारे को मैंने फॉलो कर लिया और ये प्रोसेस भी कंप्लीट हो गया बस एक क्लिक में। देखिए कितना ज़्यादा सिंपल है। अब आपको सिंपली क्या करना है, फाइनल स्टेज में ज्वाइन थ्रेड पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपका थ्रेड अकाउंट बन के फाइनली रेडी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फाइनली थ्रेड अकाउंट बन के रेडी हो गया है। इसको स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं, एकदम Twitter जैसा है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि Twitter जैसा ही है, तो एकदम Twitter जैसा आप इसको यूज करके देख सकते हैं। तो यही छोटा सा स्टेप्स था जिस तरह से आप थ्रेड अकाउंट को बना सकते हैं। तो गाइज I hope so कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक तो कर ही दीजिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आने वाले जो भी वीडियो हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। चलिए गाइज आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय।